Hello friends, welcome to our YouTube channel Examosphere. मैं आपकी Political Science की टीचर नेहा आज बेसिकली Graduation की वीडियो बना रही हूँ और Graduation में बेसिकली हम कवर करने वाले हैं Political Science का subject Public Administration in India। और ये जो आपका सब्जेक्ट है ये बेसिकली NCWEB के जो स्टूडेंट्स हैं उनका मेजर पेपर में कवर होता है और जो SOL वाले स्टूडेंट्स हैं उनका भी एक सेपरेट पेपर है, ठीक है। सो कहने का मतलब ये है कि हम इसको एंटायर सिलेबस को कवर करने की कोशिश करेंगे अपनी videos में, क्योंकि इसके ऊपर आप लोगों को कंटेंट नहीं मिल पा रहा है। बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है कि ये सब्जेक्ट न्यू है तो कुछ भी नहीं पता चल पा रहा, राइट। सो हम, हम लोग इसको डिटेल में कवर करेंगे। एक चीज़ और थी, कुछ बच्चों को सिलेबस भी नहीं पता होगा, कुछ बच्चों को पता नहीं होगा कि क्या है हमारा जो भी इसका है। तो आप लोग एक काम कर सकते हैं कि telegram ग्रुप को ज्वाइन करें फटाफट से, वहाँ पर आपको सिलेबस भी मिल जाएगा और इसकी जो भी हमारे लेक्चर सीरीज़ होगी उसकी जो pdf वगैरह होंगी वो आपको मटेरियल वहाँ इजीली मिल जाएगा। सो आपको मटेरियल के लिए उधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा, ठीक है। सो हम बेसिकली आपकी, अ, फर्स्ट यूनिट है आपकी Indian Administration, उसका आज सब पार्ट कवर करने वाले हैं structure of civil services evolution, ठीक है, कि कैसे इवोल्यूशन हुआ सिविल सर्विसेज का। सो एक बहुत मेजर सी बात है क्या कि हम सबको पता है कि जो ब्रिटिशर्स थे उनका बहुत मेन रोल रहा था इंडिया में, क्योंकि उन्होंने बहुत सारी चीज़ें की। और बहुत बेसिक सा क्वेश्चन जो मुझे आप लोगों से पूछना था वो ये कि बहुत सारे बच्चों के माइंड में आ रहा होगा कि ये जो सिविल सर्विसेज की बात हो रही है कि ये डेफिनेटली ब्रिटिशर्स ही लेके आए होंगे, क्योंकि इतने सारे इनोवेशन उन्होंने ही किए थे अपने टाइम पर अपनी ही ईजीनेस के लिए। सो कहने का मतलब ये है कि कुछ बच्चों के माइंड में ये भी आ सकता है कि नहीं शायद ये पहले से एग्जिस्ट कर रहा था। सो that is true कि ये पहले से एग्जिस्ट कर रहा था, बस ये है कि इसको स्ट्रक्चर्ड वे में सिस्टमेटिक मैनर में जो ऑर्गेनाइज किया वो पहले थे ब्रिटिशर्स जिन्होंने इसको इंट्रोड्यूस किया, ठीक है। बट अगर हम अपनी बात करें कि इंडिया में किस फॉर्म में किस टाइम पर कैसे एग्जिस्ट कर रहा था, तो बिफोर ब्रिटिशर्स, ब्रिटिशर्स से पहले मौर्यन जो आपका एम्पायर था उसमें थे बेसिकली आपके, अ, कौटिल्या, ठीक है। और कौटिल्या में भी जो कौटिल्या ने अर्थशास्त्र लिखी थी आपकी, सो उन्होंने अपनी बुक में वो जो अर्थशास्त्र है उसमें उन्होंने बात की अबाउट सेंट्रलाइज्ड सिस्टम कि किस तरीके से वो टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन वर्क करता है, किस तरीके से जो आपकी क्वा-, क्वालिफिकेशन ऑफिसर्स की अपॉइंटमेंट कैसे होती है, सारी चीज़ें डिटेल्स उन्होंने दी। इसके अलावा अगर देखा जाए तो आपका बेसिकली सेकंड जो क्रेडिट जाता है वो गुप्ता पीरियड में जाता है कि गुप्ता पीरियड में ये चीज़ प्रेजेंट थी मुगल्स के टाइम पर, जिसको, अ, मतलब उनके पास भी था सेंट्रल ब्यूरोक्रेसी सिस्टम। ब्यूरोक्रेसी को बोलते हैं नौकरशाही, है ना, तो नौकरशाही सिस्टम था उस टाइम पर भी। और इस सिस्टम को बोला जाता था मनसबदारी सिस्टम, हिंदी वाले इसको बोलेंगे मनसबदारी प्रथा, ठीक है। सो इसको थोड़ा सा नोट डाउन कर लेना। इसके अलावा अब अगर देखा जाए तो ये आपके दो एग्जाम्पल थे जिससे पता लगता है कि ये चीज़ पहले से एग्जिस्ट कर रही थी बट सिस्टमेटिक तरीके से आपके ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स लेकर आए, ओके।
सो कॉलोनियल लीगेसी, जो आपकी कॉलोनियल लीगेसी की बात हो रही है कि आपके सिलेबस में भी दे रखा है। So now we are covering this part. Okay, so जो ईस्ट इंडिया कंपनी, आपको पता है कि अंग्रेज़ खुद तो आए नहीं थे, मतलब उनके कंपनी आई थी ईस्ट इंडिया कंपनी, जिन्होंने इंडिया में अपना रूल किया, शासन किया, ठीक है। तो बहुत सारे फंक्शंस, बहुत सारी एक्टिविटीज़, फंक्शंस एक्टिविटीज़, मतलब उनको बहुत सारे काम करने थे अपने, ठीक है। आ, जैसे वो ट्रेड करने के लिए आए थे, व्यापार करने के लिए आए थे बेसिकली। बट हुआ क्या था अल्टीमेटली कि वो धीरे धीरे उनको लगा कि हाँ भाई हम व्यापार करने के साथ, ट्रेड करने के साथ साथ हम और भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, तो उन्होंने वो करना शुरू किया। एक चीज़ और थी कि जैसे वो कमर्शियल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, मिलिट्री सर्विसेज कर रहे हैं, मतलब बहुत सारी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं वो, तो इसमें क्या हो रहा था, चीज़ें ओवरलैप हो रही थी, मतलब एक दूसरे का काम, एक ही बंदा एक काम भी कर रहा है, वो दूसरा काम भी कर रहा है, तो ये चीज़ें बहुत प्रॉब्लमेटिक आ रही थी। तो उन लोगों ने क्या किया कि सिविल सर्विस जो है इसको कॉइन किया कि एक सिविल सर्विस वाला टर्म कॉइन किया और उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, हम थोड़ा सा सेपरेट होकर काम को डिवाइड कर देंगे, ठीक है। सो आपके जो सबसे पहले जिन्होंने इंडिया में इसको इंट्रोड्यूस किया सिविल सर्विस को, आपके सबसे पहले जो गवर्नर जनरल थे वो थे लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। इनका जो टाइम पीरियड है 1786 से 1793 है। ये पहले थे जिन्होंने इस पर बात की, इसलिए इनको फादर ऑफ सिविल सर्विसेज भी बोला जाता है, ठीक है। सो इसका ध्यान रखना। और इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था सिस्टमेटिक वे में सिविल सर्विसेज को, ठीक है। एक चीज़ और थी कि सिविल सर्विसेज में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी, तो इन्होंने उसमें बहुत सारी रिकमेंडेशन भी दी थी, वो हम आगे बढ़ेंगे। एक चीज़ और थी उस टाइम पे जो सिविल सर्विसेज थी वो टू पार्ट्स में डिवाइडेड थी, कोवेनांटेड एंड अनकोवेनांटेड। कोवेनांटेड में कौन कौन से आती हैं आपके जो हायर पोस्ट हैं, ठीक है, और इसमें मेजरली जो यूरोपियंस थे, ब्रिटिशर्स थे, वो इसका पार्ट थे। और अनकोवेनांटेड में लोअर पोस्ट है तो लोअर होगा तो डेफिनेटली किसका होगा, वो मोस्टली इंडियंस के लिए था, ठीक है। एक चीज़ और, और है कि जब आपने इनको डिवाइड कर दिया सिविल सर्विसेज को, तो डेफिनेटली आपका जो नेचर ऑफ वर्क है, पे स्केल है, अपॉइंटिंग अथॉरिटी है, सब डिफरेंट होंगी, ठीक है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो अपॉइंटमेंट कैसी होती थी सिविल सर्वेंट्स की, क्योंकि इनिशियली तो एग्जाम्स नहीं होते थे कि आप इनको कैसे अपॉइंट करोगे या फिर कैसे कोई भी पर्सन है जो सिविल सर्वेंट बनेगा, ठीक है। सो कहने का मतलब ये था कि बनते ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए थे पहली बार, उस टाइम पर कोई एग्ज़ाम नहीं होता था। दूसरी बात क्या है कि ये नॉमिनेट होते थे बाय डायरेक्टर ऑफ कंपनी या फिर कोर्ट ऑफ डायरेक्टर हो गए, कंपनी के डायरेक्टर्स हो गए, ये लोग क्या करते थे, नॉमिनेट करते थे। मतलब इनको इनकी नज़रों में जो इंसान ठीक लगता था कि हाँ भैया ये इंसान ठीक है, सो ये उसको क्या करते थे, उसको अपॉइंट कर देते थे, उसका नाम दे देते थे, ठीक है। सो एक तरीके से यहाँ पर ना अपनी मन मर्जी सी चलती थी कि हाँ भैया इंसान मेरी नज़रों में चलो इसको कर देते हैं, तो ये वाली चीज़। तो यहाँ कोई ऐसा नहीं था कि भाई ये बंदा डिजर्विंग है इसलिए इसको ये पोस्ट मिली है ना, उस टाइम पे कुछ ऐसा नहीं था। और इसी सिस्टम को बोलते हैं पैट्रोनेज सिस्टम, ठीक है। सो पैट्रोनेज सिस्टम इसको बोलते हैं। अब धीरे धीरे क्या होता है कि टाइम आगे आगे बढ़ता है, ठीक है। और एक चीज़ और है कि अब जैसे अब आपके सिविल सर्वेंट्स बनते हैं तो भाई इनको ट्रेनिंग भी देनी है, बहुत सारी चीज़ें हैं, है ना। सो लॉर्ड कॉर्नवॉलिस 1786 से 1793 का टाइम पीरियड था। उसके बाद आते हैं लॉर्ड आपके वेलेजली, इनका जो टाइम पीरियड है 1798 से 1805 है, ठीक है। और होता क्या है कि लॉर्ड जो वेलेजली है ये क्या करते हैं कि 1800 में एक फोर्ट विलियम कॉलेज को क्या करते हैं, सेटअप करते हैं। किस चीज़ के लिए? कि जो भी आपके सिविल सर्वेंट्स हैं जो न्यू रिक्रूट होके आएंगे उनको ट्रेनिंग देने के लिए, ठीक है जी। अब होता क्या है कि जैसे ही इनका टाइम पीरियड ख़त्म होता है, इनकी ड्यूरेशन ख़त्म होती है 1805 में, तो 1806 में जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर है वो इसको क्या कर देते हैं, डिसअप्रूव कर देते हैं फोर्ट विलियम कॉलेज को। वो कहते हैं कि नहीं, इंडिया में कोई ऐसा ट्रेनिंग के लिए कोई वो नहीं कॉलेज सेटअप होगा। तो क्या करते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी सेटअप करती है हैलीबरी में, हैलीबरी का है इंग्लैंड में, है ना। सो वहाँ पर एक कॉलेज सेटअप करती है जहाँ पर वही 2 साल की आपकी ट्रेनिंग होती है, ठीक है, किसकी, जो भी आपके न्यू सिविल सर्वेंट्स होते हैं उनकी। अब बात ये आती है कि जैसे नॉमिनेशन हो गया सिविल सर्वेंट्स का, क्योंकि हमने बड़ा नॉमिनेशन होता है, अभी तो पेपर होने शुरू नहीं हुए। सो लंदन का वही हैलीबरी जो कॉलेज है वहाँ पर इसकी बढ़िया ट्रेनिंग चल रही है। अब होता है 1833 में एक चार्टर आता है, चार्टर एक्ट 1833। वो बात करता है किस चीज़ की, कि वो ये कहता है कि ये जो रिक्रूटमेंट होती है ना सिविल सर्वेंट्स की, ये किसके थ्रू होनी चाहिए, ओपन कंपटीशन के थ्रू होनी चाहिए, ठीक है। बट अल्टीमेटली ये चीज़ अप्रूव नहीं होती, तो ये चीज़ ऐसे ही की ऐसी चली जाती है। फिर 1853 का चार्टर एक्ट में लॉर्ड मैकॉले आते हैं, वो भी अपनी एक, अ, रिपोर्ट प्रेजेंट करते हैं ब्रिटिश पार्लियामेंट में, और वो कहते हैं कि भाई ये जो मेरिट बेस्ड सिविल सिस्टम को हमें इंडिया में इंट्रोड्यूस कर देना चाहिए। मतलब मेरिट बेस्ड समझ रहे हो ना, जिसमें हम पेपर दे के आते हैं, है ना, पेपर देने के बाद जो आपकी पूरी मेरिट लिस्ट आती है उस टाइप से। सो इन्होंने बात की। इसके अलावा देखा जाए तो थ्रू मेरिट बेस्ड सिस्टम क्या होगा, जो आपकी मॉडर्न सिविल सर्विसेज हैं वो डेवलप होंगी, ठीक है। और ये सब बात हुई आपकी चार्टर एक्ट 1853 में, और मैकॉले की रिपोर्ट की वजह से 1853 के चार्टर की वजह से जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो ओपन कंपटीशन के थ्रू शुरू होता है। एक चीज़ और है, 1853 का जो चार्टर है वो रिप्लेस करता है किसको, क्योंकि अभी तक क्या हो रहा था, पैट्रोनेज सिस्टम था, नॉमिनेशन वाली जो प्रणाली है वो हम यूज़ करते आ रहे थे वो सिस्टम। सो अब क्या होगा, मेरिट बेस्ड सिस्टम की बात आ गई कि भैया अब ओपन कॉम्पिटिशन कराएंगे सीधा पेपर लेके, ठीक है। अब आ जाओ 1853 में, मतलब चार्टर एक्ट के एक साल बाद, ठीक है। लंदन में सिविल सर्विस कमीशन सेटअप हुआ 1854 में, ये थोड़ा सा ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। 1855 में कॉम्पिटिटिव एग्जाम शुरू हो गए आपके, ठीक है। पर हुए कहाँ थे शुरू, एक चीज़ हमेशा याद रखोगे, लंदन में शुरू हुए हैं, अभी इंडिया के लिए फाइट बाकी है, ओके। मिनिमम जो एज थी वो 18 साल थी आपकी, मैक्सिमम एज थी वो 23 ईयर्स थी, ठीक है। अब बात ये हुई थी कि जो कोवेनांटेड सर्विस थी, हमने पढ़ा था ना, वहाँ पर सिर्फ हायर पोस्ट थी, सिर्फ ब्रिटिशर्स के लिए थी। सो अब बात ये हो रही थी कि हाँ भाई जो आपके इंडियंस हैं उनको भी इसका पार्ट बनने दिया जाए, ठीक है। सो ये वाली बात आई। अब 1861 के इंडियन सिविल सर्विस एक्ट आया, उस एक्ट में बात की गई कि रिजर्व किया गया कि सर्टेन जो ऑफिसेज हैं, जो कोवेनांट सर्विसेज हैं, उसको रिजर्व किया गया था।
इस एक्ट में 1861 के एक्ट में एग्ज़ाम क्राइटेरिया सिलेबस ये सब डिसाइड किया गया। बेसिकली जो एग्ज़ाम में आपकी लैंग्वेज बहुत ज़्यादा फॉलो होती थी वो इंग्लिश होती थी। जो पूरा का पूरा सिलेबस था वो क्लासिकल लर्निंग का था, ग्रीक लैटिन लैंग्वेज में था। सिलेबस जो था वो कहीं ना कहीं ऐसा था कि उसका जो फ्रेमवर्क है वो इंडियन के फेवर में ना होकर यूरोपियन फेवर में था। सो डेफिनेटली जो यूरोप का क्लासिकल है सब्जेक्ट, वहाँ के मार्क्स ज़्यादा होंगे और ज़्यादा लोग भी वहीं के सिलेक्ट होंगे क्योंकि सारा सिलेबस वहीं का था, ठीक है। एक चीज़ और थी जो आपकी एज लिमिट है, है ना, वो टाइम टाइम पर बदलती गई है। तो थोड़ा सा ये एक बार नोट डाउन कर लो कि एज लिमिट आपकी 1859 में 23 साल थी, 1860 में 22 हो गई, 1866 में एज लिमिट 21 हो गई, ठीक है। और ऐसा कहा जाता है इस टाइम पर चार इंडियन सक्सीड हुए थे, मतलब चार इंडियंस ने ये इंडियन सिविल सर्विसेज एग्जाम को क्रैक किया था। फिर 1878 में एज 19 भी हुई है। अच्छा, एक चीज़ जो सबसे बड़ी बिग अचीवमेंट थी कि आपको पता है कि एग्ज़ाम लंदन में हो रहा है, ठीक है, ज़्यादातर जो पूरा सिलेबस है सब कुछ किसके फेवर में है, आपके ब्रिटिशर्स के फेवर में है, बट स्टिल इंडिया के पहले सिविल सर्वेंट थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। 1864 में इन्होंने ये इंडियन सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम क्रैक किया और ये पार्ट बने सिविल सर्विसेज का, ठीक है। और एक चीज़ और थी कि अब ये डिमांड हो रही थी धीरे धीरे, बहुत सारे इंडियंस ने पिटीशन डाली कि भाई मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट को कि ये जो सेम एग्ज़ाम है जो आप लंदन में कंडक्ट कराते हो वो इंडिया में भी कंडक्ट कराओ, मतलब यहाँ होना चाहिए। बट आपको पता है कि ऐसी पिटीशन रखी की रखी रह जाती है, कुछ नहीं होता अल्टीमेटली, ठीक है। अब क्या होता है, आपका रिवोल्ट होता है 1857 में, इसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी बोला जाता है। अब इस टाइम पे क्या होता है, एंड हो जाता है आपका कंपनी रूल का, ठीक है। और पावर किसके हाथ में आ जाती है, सीधा सीधा क्राउन के हाथ में आ जाती है, ठीक है। सो अब सारा मालिक या सारी चीज़ें होंगी क्राउन की तरफ से, ठीक है। 1885 में आपकी इंडियन नेशनल कांग्रेस इस्टेब्लिश हुई और इन्होंने भी डिमांड की कि हाँ भाई सिविल सर्विसेज में कुछ कुछ हमें चेंजेस चाहिए। इन्होंने कहा कि भाई एज लिमिट बढ़ाओ, ठीक है। इसके बाद इन्होंने कहा कि भाई एग्ज़ाम आप इंडिया में कंडक्ट कराओ, ठीक है, हम चाहते हैं कि इंडिया में भी कंडक्ट हो लंदन के साथ साथ। अब इन डिमांड्स को कंसीडर करने के लिए क्या हुआ, कमिटीज़ इस्टेब्लिश हुई। तो जो आपकी कमेटी थी 1886 में एटकिंसन कमेटी को इस्टेब्लिश किया, जिसके चेयरमैन थे आपके सर चार्ल्स एटकिंसन, ठीक है। बेसिकली इन्होंने सजेशन दिए अपने क्या कि जो सबसे बड़ी बात कोवेनांटेड और अनकोवेनांटेड का जो डिस्टिंक्शन है सबसे पहले उसको एंड करना है। इन्होंने कहा एज लिमिट को रेज करो 23 पे। इसके अलावा इन्होंने कहा कि पब्लिक सर्विसेज में इंडियंस को भी इक्वली आप अलाउ करो, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ थी 1887 में जो एटकिंसन कमीशन था उसने बोला ही था इनको रिप्लेस करने के लिए, ऊपर 1886 में अभी आपने देखा क्या कि कोवेनांटेड अनकोवेनांटेड को हटाओ। तो अब इनको रिप्लेस करके तीन डिफरेंट कैटेगरीज आई थी उस टाइम पे। इंपीरियल सर्विस जिसको सिविल सर्विसेज भी बोला जाता है, एक था आपका प्रोविंशियल सर्विस, एक था सबॉर्डिनेट सर्विस, ठीक है। सो इंपीरियल सर्विस या सिविल सर्विसेज इनके एग्जाम की बात हुई कि तो इंग्लैंड में ही होंगे, बट इसके अलावा जो दो और हैं प्रोविंशियल एंड सबॉर्डिनेट, ये कहाँ इंडिया में कराने की बात हुई, ठीक है।
अब बात आती है कि इनके रिकमेंडेशन पर एटकिंसन कमीशन के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, इसमें क्या हुआ, रिकमेंड हुआ था एटकिंसन की वजह से, बट इस एक्ट में क्या हुआ, आपका फॉर्मेशन हुआ पब्लिक सिविल, पब्लिक सर्विस कमीशन का, ओके। और ये बात हुई कि हाँ भैया ये एग्ज़ाम कराएगा इंडिया में, ठीक है। अब एग्ज़ाम कंडक्ट होने लग गए आपके इंडिया में, और ऐसा बोला गया कि वन थर्ड जो रिक्रूटमेंट होगी वो आपकी इंडिया से होगी इसमें, ठीक है। इसके अलावा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था 1919, इसमें जो इंपीरियल सर्विसेज थी उसको टू पार्ट्स में डिवाइडेड किया गया, all India service and central service, ठीक है। इनका डिटेल या फिर जो डिस्टिंक्शन है वो हम आगे जाके डिटेल में पढ़ेंगे, सो इसलिए यहाँ भी इसको एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ। 1912 में इस्लिंगटन कमीशन आया, ठीक है। इसको चेयर किया था लॉर्ड इस्लिंगटन ने। इन्होंने सजेस्ट किया है कि भाई पच्चीस प्रतिशत, ट्वेंटी फाइव परसेंट जो आपकी हायर पोस्ट है, मतलब जो उच्च पोस्ट है, ठीक है, वो इंडियंस के थ्रू फिल होनी चाहिए, मतलब इंडियंस को भी चांस दिया जाना चाहिए, क्योंकि अब तक क्या हो रहा था, लोअर पार्ट पे ही उनको अलाउ किया जाता था, ठीक है। रिक्रूटमेंट की बात आई कि हायर पोस्ट पे वही इंडिया और इंग्लैंड दोनों में डन होनी चाहिए, ठीक है। इसकी वजह से क्या हुआ, 1922 में Indian civil services exam held होने लग गए इंडिया में भी और लंदन में भी। पर इंडिया में जो एजेंसी करा रही थी इसको, वो थी फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, और लंदन में थी आपकी सिविल सर्विस, सिविल सर्विस आगे civil service commission, okay. सो 1924 में आपका ली कमीशन आता है, ओके, एंड, uh, इसको आप रॉयल कमीशन भी बोलते हैं, और इसने डिमांड किया for establishment of public service commission. अब क्या होता है, फर्स्ट अक्टूबर 1926 को आपका पब्लिक सर्विस कमीशन स्टैब्लिश होता है, जिसके अंदर टोटल फाइव मेंबर्स थे, एक आपका चेयरमैन था और बाकी के चार अदर मेंबर थे, ठीक है। चेयरमैन कौन थे, सर रॉस बार्कर, ठीक है। इन्होंने बात की, रिकमेंड किया कि भैया फिफ्टी फिफ्टी परसेंट हो दोनों, मतलब ब्रिटिशर्स भी फिफ्टी परसेंट हो सीट्स पर और इंडियंस भी, ठीक है। अब एक सबसे important government of India act 1935, ऐसा कहा जाता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में मेजर पार्ट हमने यहाँ से उठाया है। सो इसने स्टैब्लिश किया फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक है, और इन्होंने रिक्रूट करना शुरू किया सिविल सर्वेंट्स को एट सेंट्रल लेवल। एक चीज़ और थी कि इन्होंने स्टैब्लिश करना शुरू किया जो प्रोविंशियल पब्लिक सर्विस कमीशन था कि भाई हर प्रोविंसेस में अपने अपने होंगे अलग से, ठीक है। आफ्टर इंडिपेंडेंस इसी का ही नाम, ये जो फेडरल सर्विस कमीशन है इसका ही नाम चेंज होकर हो गया यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक है। आफ्टर 1939 जो नंबर ऑफ इंडियंस हैं, है ना, सर्विसेज में, उनकी एकदम से जो क्वांटिटी है वो इंक्रीज होने लग गई। रीज़न क्या है, क्योंकि भाई अब जो यूरोपियंस थे वो अवेलेबल ही नहीं हो रहे थे, क्योंकि उनको पता ही था कि कुछ टाइम बाद तो हमें जाना ही है यहाँ से, तो यहाँ से जाने के बाद क्या होगा, सब कुछ किसके हाथ में आ जाएगा, आपका इंडियंस के हाथ में आ जाएगा, ठीक है। सो ये आपका पार्ट फर्स्ट एंड हुआ। होप आप सबको क्लियर होगा। एक चीज़ और थी, जो हिंदी वाले स्टूडेंट्स हैं उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, बट बेटा जो लैंग्वेज यूज़ हुई है वो बहुत जर्नल यूज़ हुई है लैंग्वेज की आपको मतलब डे टू डे लाइफ की आपको समझ में आएगा बहुत ईजिली। जो टर्म्स हैं आप उन टर्म्स को लिख के उनको आप लोग गूगल करके देख सकते हो, बाकी मैंने ट्राई किया है कि मैं जितना ईजी लैंग्वेज में करके आपको समझा सकती हूँ, मैंने आपको समझाया है। और अगर कोई भी डाउट होगा सो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। एंड टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना सो that कि ये जो pdf वगैरह है ये आपको वहाँ मिल जाएंगी बहुत ईजिली। और बाकी आगे धीरे धीरे आपका एंटायर सिलेबस को कवर करने की कोशिश करेंगे। Okay, thank you so much.